भारत अपनी पौराणिक संस्कृत्ती और धरोहर को सवारने वाला देश है यहाँ अनेक मंदिर और धरोहरें आज भी अपना अस्तित्व संभाले हुए है इसी कड़ी में उज्जेन महाकाल मंदिर में एक और पौराणिक मंदिर के अफशेश मिले हैं बताया जा रहा है कि यह मंदिर लगबख हजार साल पौराना है महाकाल मंदिर में चल रहे विस्तारी करण कार्यों को लेकर खुदाई में करीब एक हजार साल पौराना मंदिर मिलने की बात सामने आई थी जिसके बाद अचानक खुदाई के कारे को रूख दिया गया था जिसके बाद उज्जैन पुरा तत्व की टीम और आर्कियोलोजी सर्वे ओफ इंडिया की टीम को भी सूचना दी गई इसके बाद तीन सदस सिदल भुपाल से उज्जैन पहुचा जहां उन्होंने शुरुआती जानकारी ली और भारतिये पुरा तत्व सर्वेक्षन भुपाल के डॉक्टर प्यूजबट ने बताया कि खुदाई में मिले प्राचीन मंदिर के अफशेश दिखाई दे रहे हैं जो की संभक्ता दसवी और ग्यारवी शताबदी के हैं साती खुदाई में मंदिर का पार्ट भी नजर आ रहा है मानिक इंद्री मंतरी स्री प्रलाज सिंग पटेल जी सस्कृतियों परेटन मंतरी भारत सरकार है उनके निर्देशों पर आज हम लोग यहां पर निरिक्षण कारी करने आये हुए है जिसमें हम लोगों के साथ उज्जेन विश्विद्याले के जो पराची नितिहास और पुरातक्तों के जो प्रोफिसर है वो लोग डक्टर अहिरवार साथ हैं यह हमारे साथ है तो हम लोगों ने साथ में निरिक्षण इसमें किया तो इसमें यही पाये गया कि जो मंदिर परिशर में जो काम चल रहा था खुदाई का उसमें कुछ अफसेस प्राप्त हुए है और यह अफसेस है यह किसी अभी इसके बारे में बहुत निशित रूप से है क्योंकि अभी यह बहुत थोड़े इस्तर कर हमलों को दिखाई दिया है लेकिन हाँ यह निशित है कि यह किसी प्राचीन मंदिर के अफसेस रहे होंगे जो कि अधिस्थान जिसको बोला जाता है मंदिर के नीचे का पाठ जिसको पूरा मंदिर खड़ा होता है उसके पाठ है और अभी जब इसमें आगे खुदाई इसके अभी शुरुआत की जाएगी साथनी पूरो खुदाई इसका पूरा प्लान पता चलेगा कि ये किस तरीके का यहां पर देखिए ये तो अब महाकालेश्वर इस्थानी प्रसासन और मंदिर समिती का निरणा है कि इसको काप से खुदाई शुरू करें कैसे करें इसमें जब भी खुदाई शुरू होगी त हम लोग को तो जो पता-चला था कि पेपर में हम लोगों ने पड़ा था क्योंकि हमांता मंदिरश की ओर इससारी सॱ्उर की ओई तकषि चर्चशक होई काफी देर तक तो उसमें अभी यही पाया गया है कि हाँ निश्यत रूप से यह मंदिर अउस्टे सिहां पर हैं जो प्रतीत हो रहे हैं दर्शी ग्यारी में शताब दीके प्रतीत हो रहे हैं जो इनका जो आप बता रहे हैं सामान ने प्रक्रिया है कोई इस तरह से प्राशेश निकलते हैं तो उसका अध्यन करते हैं जो भी रिपोर्ट तयार होगी उसके अकॉर्डिंगली हम लोग अग्रीम कारवाई करें प्राशेश मिलते हैं कि खुदा का काम उसके पहले से रुका हुआ था जो प्रशाज की वेश्माव के तेर्ज होता है वकुब की काम ऐसा है यह भाईश के उसमें है यह बत सही है कि हमारे उज्जेन है हजारों साल पुरानी नगरी है और इया करके में के बहुत संफ़ाओना और उज्जेन के पुराने प्राने इतिहास सरुड़लों मुँ खुल के वहाईगा और हमारे लिए एक फिर से उज्जेन की वो नई संस्क्रती हमारी जानकारी में आएगी जिसके आजार पर उज्जेन के पुरातात्री के उमर किशाइट कर सकते हैं अभी तक जो पुरातात पाउसर्चिया प्राप्त हुए हैं वो लगभग 4,000 साल से पुराने हैं लेकर उज्जेन तो हजारों सल बुरानी हैं और अब नई नई टेक्नलाजी आ गई नए संसातन आगा है नए इंत्र आगा हैं तो एक बाए नए परिप्रेक्श में उत्खनन होना चाहिए तो दीन स्टानों के बारे में रिक्मेंड किया है पुरातातुत की हैजीला कर ला है और विक्रम श्ऺत जला है दोनों विवाग मिलकरकर राज्य सरकार के मात्यम से भारत सरकार तक यह प्रास्ताव पहुचाने वाले है स्केलूरात्य सो yes दूबारा एक praणक् की बहुत संभावना है तो जो यहां पातीत के काल में आक्रमनों करके जो मंदिरों को द्वस्त पिया गया था ऐसे सभी रहस्टर से परदा उठ सकेगा खबरों में बने रहने के लिए ग्रामिन आरट टीवी को सब्सक्राइब कीजिये और बेल आइकॉन दबाना ना भूले